नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की तमाम बड़ी खबरों की ओर। शुरुआत करेंगे आज छत्तीसगढ़ से, जहां पर एक अनोखी प्रेम कहानी सामने आई है। छत्तीसगढ़ में Facebook पर दोस्ती और प्यार हुआ और उसके बाद लड़की के घर वालों ने पहले शादी कराने से आश्वासन दिया और उसके बाद मुकर गए। माता पिता के फैसले से नाराज युवती ने सीएम भूपेश बघेल और सरगुजा आईजी से इसकी शिकायत कर दी। इसके बाद महिला आयोग ने दोनों की शादी करवा दी है। छत्तीसगढ़ के कोरिया जिले के पटना अंतर्गत अमहर गांव की मनीषा कुशवाहा का प्रेम प्रसंग सूरजपुर जिले के शैलेंद्र कुशवाहा से चल रहा था। दोनों के बीच Facebook पर ही दोस्ती हुई और देखते ही देखते दोनों में बात प्यार तक पहुंच गई और इसके साथ ही धीरे धीरे ये दोस्ती जैसे ही प्यार में बदली, दोनों ने शादी का फैसला लिया। दोनों ने एक साथ जीने मरने की कस्में भी खाई और शादी का फैसला आखिरकार किया गया। जब मनीषा ने अपने परिजनों से शादी कराने की बात की तो उन्होंने इससे इनकार कर दिया। तब मनीषा ने तय किया कि वो परिजनों की रजामंदी से शादी कर विदा होगी। युवती ने सीएम भूपेश बघेल और सरगुजा आईजी से शिकायत की और तब जाकर पुलिस और प्रशासन ने अधिकारियों के साथ मिलकर मनीषा के घर वालों को समझाया। समझाने के बाद मनीषा के पिता शिवनाथ और परिवारजनों ने शादी के लिए हामी भर दी। गुरुवार को दोनों की शादी जिला प्रशासन के अफसरों की मौजूदगी में कराई गई। पटना के राम जानकी मंदिर पटना दोनों परिणय सूत्र में बंधे, जहां पर दोनों की शादी के दौरान महिला आयोग की कल्पना शर्मा, महिला बाल संरक्षण अधिकारी विदपाला श्रीवास्तव, पटना थानादार सौरभ द्विवेदी समेत तमाम पुलिसकर्मी मौजूद रहे। और बीजेपी के स्टार प्रचारक और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की नजर में किसान आंदोलन अब मुद्दा नहीं रह गया है। उन्होंने उत्तर प्रदेश में चुनाव से ठीक पहले कई ओबीसी नेताओं के पार्टी छोड़ने को वो बीजेपी के लिए नुकसानदेह नहीं मानते। उत्तराखंड में चार दिन प्रचार कर चुके चौहान कहते हैं कि महंगाई अब मुद्दा नहीं है, जनता काम देखती है। उन्होंने उत्तराखंड में दो तिहाई बहुमत और यूपी में तीन सौ से ज्यादा सीटें जीतने का दावा कर दिया। उन्होंने कहा है कि उत्तराखंड में जितना घूमा हूं, मुझे आम आदमी पार्टी का कोई अस्तित्व दिखाई नहीं दिया। केजरीवाल बेरोजगारी भत्ता और रोजगार का वादा कर रहे हैं, ये उन्होंने दिल्ली में ही नहीं किया। और आज तक डिजिटल क्रांति का जमाना है, दिल्ली में क्या हो रहा है उत्तराखंड के लोगों को पता चल जाता है। झूठ जनता समझती है और काम के कारण लोग भाजपा से प्रभावित हैं। इसीलिए लोग न केवल केजरीवाल के साथ हैं, न कांग्रेस के साथ हैं, न ही मायावती के साथ हैं, लोग भाजपा के साथ हैं।
और इंदौर शहर के अपराधियों के हौसले काफी बुलंद हो चुके हैं। शराब के पैसे नहीं देने पर बदमाशों ने एक व्यक्ति की गोली मारकर घायल कर दिया है। घटना को कल रात बदमाशों ने परदेशीपुरा थाना क्षेत्र में अंजाम दिया। पुलिस ने आज बदमाशों को पकड़कर वारदात वाली जगह पर जुलूस निकाला। बदमाश से क्षेत्र के ठेले वाले और आम लोगों से हाथ जोड़कर माफी भी मंगवाई गई। इस दौरान बदमाश कहते नजर आए कि अपराध करना पाप है, पुलिस हमारी बाप है। दरअसल परदेसीपुरा थाना क्षेत्र में कल रात शराब की दुकान पर सोनू नामक युवक शराब खरीदकर अपने घर जा रहा था। इसी दौरान क्षेत्र के लिस्टेड बदमाश विमल सेन ने रास्ता रोककर शराब के लिए पैसे मांगे और युवक के विरोध करने पर बदमाश ने पिस्टल निकालकर हवा में फायर कर दी और फिर सोनू की हत्या करने की नीयत से एक और फायर किया गया। गनीमत यह रही कि गोली सोनू की आंख के पास से छूकर निकल गई। फायरिंग में घायल सोनू को इलाज के लिए MY अस्पताल में भी भर्ती कराया गया। सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने फरियादी का बयान लिया। बयान के आधार पर आरोपी लिस्टेड बदमाश विमल सेन के खिलाफ प्रकरण दर्ज कर तलाश शुरू की गई। 24 घंटे के अंदर ही परदेशीपुरा पुलिस ने क्षेत्र के लिस्टेड बदमाश को गिरफ्तार कर लिया। साथ ही वारदात वाली जगह पर उसका जुलूस निकाला गया। जहां बदमाश ने कल गोली चलाई थी, वहीं पर उसका जुलूस भी निकाला गया है। रुक करेंगे मध्य प्रदेश का, जहां मध्य प्रदेश के जबलपुर से 50 किलोमीटर दूर सिहोरा में शुक्रवार की सुबह भीषण सड़क हादसा हो गया है। दरअसल यहां पर राष्ट्रीय राजमार्ग 30 के धनगवा गांव के पास तेज रफ्तार कार ट्रॉले से टकरा गई। इस हादसे में महाराष्ट्र के पुणे गांव में संत त्यागी महाराज समेत दो लोगों की दर्दनाक मौत हो गई है, जबकि एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची सिरोहा पुलिस ने घायल को जबलपुर के सरकारी मेडिकल अस्पताल भर्ती कराया है। तो वहीं दोनों के शवों को भी पोस्टमार्टम के लिए मेडिकल कॉलेज भिजवा दिया गया। घटना की वजह घना कोहरा बताया जा रहा है। कोहरे के कारण कार चालक को सड़क पर चल रहा ट्रॉला साफ नजर नहीं आया, जिसके चलते ये दुर्घटना हुई है। फिलहाल पुलिस ने दोनों को ही दोनों वाहनों को जब्त कर लिया है। साथ ही इस दौरान ट्रॉला चालक प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश निवासी मोहम्मद नफीस को गिरफ्तार कर लिया गया। और मध्य प्रदेश की बोर्ड परीक्षाओं में नकलची छात्रों पर फ्लाइंग स्क्वाड की नजर रहेगी। नकल का सामना करने के लिए फ्लाइंग स्क्वाड तैनात किया गया है और नकल का मामला सामने आने पर मान्यता अधिनियम के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। ऐसी स्थिति में अब विद्यार्थियों का भविष्य भी बिगड़ सकता है। इसी के लिए माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा व्यापक पैमाने पर तैयारियां की गई हैं। 17 फरवरी से माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल की बोर्ड की परीक्षाएं शुरू हो रही हैं। हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी की परीक्षाओं में नकल प्रकरण रोकने के लिए जिला स्तर पर फ्लाइंग स्क्वाड बनाए जा रहे हैं। बड़े जिलों में अधिक फ्लाइंग स्क्वाड बनाए जा रहे हैं, जबकि छोटे जिलों में केंद्र के अनुसार फ्लाइंग स्क्वाड का गठन किया जा रहा है। शिक्षा मंत्री इंदर सिंह परमार के ओएसजी भारत व्यास ने बताया है कि माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल द्वारा ये तमाम तैयारियाँ की गई, जहाँ उन्होंने ये भी बताया कि नकल प्रकरण को लेकर कई परिवर्तन नहीं किया गया है। पूर्व अनुसार मान्यता अधिनियम के तहत कार्रवाई की जाएगी। श्री व्यास ने बताया है कि बोर्ड की परीक्षा में प्रदेश भर के लाखों विद्यार्थी शामिल हो रहे हैं। बताया जाता है कि संभागीय मुख्यालय इंदौर, उज्जैन, ग्वालियर और जबलपुर जैसे तमाम बड़े जिलों में एक दर्जन तक फ्लाइंग स्क्वाड बनाई जा रही हैं। इसके अलावा छोटे जिलों में पाँच और छह फ्लाइंग स्क्वाड बनाए जा रहे हैं, जो नकल प्रकरणों पर नजर रखेंगे। मध्य प्रदेश में शिक्षा विभाग के सबर पर प्रदेश के हजारों स्कूलों में पढ़ाई कर रहे एक करोड़ चालीस लाख विद्यार्थियों में करीब छिहत्तर लाख की प्रोफाइल अपडेट नहीं हो पाई है। इससे उनकी छात्रवृत्ति जारी नहीं हो पा रही। बता दें कि विद्यार्थियों के आधार कार्ड नंबर और बैंक डिटेल नाम मिसमैच कर रहे हैं, जिसके भुगतान प्रक्रिया आगे नहीं हो पा रही है। सीएम कार्यालय में छात्रवृत्ति नहीं मिलने की लगातार शिकायतें मिलने के बाद अब लोक शिक्षण संचालनालय ने प्रदेश के सभी संभागीय संयुक्त संचालक, लोक शिक्षण जिला शिक्षा अधिकारी, सहायक संयुक्त आदिम जाति कल्याण विभाग के अधिकारियों को 25 जनवरी तक प्रोफाइल अपडेट करने के निर्देश जारी किए हैं। फिर भी कई जिलों में अभी तक प्रोफाइल अपडेट करने का काम अटका हुआ है। खबर छत्तीसगढ़ से है, जहाँ छत्तीसगढ़ में अब कोरोना संक्रमण का मामला जो है कम होता नजर नहीं आ रहा है। अब तक अनलॉक की प्रक्रिया शुरू जरूर हो गई है, लेकिन शुक्रवार को रायपुर कलेक्टर ने नया आदेश जारी कर कक्षा छठी से बारहवीं तक के स्कूलों को खोलने का आदेश जारी कर दिया है। स्कूलों के साथ ही आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन की भी अनुमति दी गई। कोरोना की तीसरी लहर के बाद अब बंद हुए स्कूल अब एक महीने बाद फिर से खोले जाएँगे। तो वहीं पहली से लेकर पांचवीं तक की कक्षाओं की पढ़ाई फिलहाल ऑनलाइन ही की जाएगी। बताते चलें कि कोरोना की तीसरी लहर के कारण एक महीने से भी ज्यादा समय से स्कूल और कॉलेजों की ऑफलाइन कक्षाएँ बंद कर दी गई थी। छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण के मामले लगातार घट रहे थे। इसी को देखते हुए रायपुर कलेक्टर सौरभ कुमार ने नया आदेश जारी किया था और आदेश के मुताबिक कक्षा छठी से लेकर बारहवीं तक की ऑनलाइन कक्षाएँ साथ साथ ऑफलाइन कक्षाएँ भी लगाई जाएँगी। साथ ही आंगनबाड़ी केंद्र भी खोलने के निर्देश दिए गए। कक्षा पहली से पांचवीं तक की क्लासेस को लेकर कोई निर्देश फिलहाल जारी नहीं किए गए हैं। कलेक्टर द्वारा सार्वजनिक समारोह, धार्मिक समारोह, खेलकूद, शादी ब्याह और इन तमाम चीजों को लेकर भी निर्देश जारी किए गए हैं। आदेश के मुताबिक 50 फीसदी उपस्थिति कार्यक्रम में रहेगी। 200 से अधिक व्यक्तियों के लिए अनुमति अनिवार्य कर दी गई है।
बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे, रुख करेंगे मध्य प्रदेश में चल रहे कोरोना के हालातों पर। मध्य प्रदेश में पिछले 24 घंटे में कोरोना से करीब तीन लोगों की मौत हो चुकी है, जिसमें बैतूल में एक, इंदौर में एक और जबलपुर में एक मरीज सामने आए। इस प्रकार से ही कुल तीन लोगों की कोरोना के कारण मौत हो गई। ऐसे में एहतियात बरतना बेहद जरूरी हो गया है। कोरोना संक्रमण की दर तीन दशमलव चार प्रतिशत रह गई। ऐसे में पिछले 24 घंटे में हुए चौहत्तर हजार आठ सौ अड़तालीस कोरोना टेस्ट में से मात्र दो हजार छह सौ बारह लोग संक्रमित हुए हैं, तो वहीं पांच हजार नौ सौ पचानवे लोग स्वस्थ भी हुए। इस स्थिति से साफ लग रहा है कि एहतियात बरतते रहे तो निश्चित ही कोरोना के केसेस कुछ ही दिनों में न के बराबर हो जाएंगे। वर्तमान में कोरोना के छब्बीस हजार एक सौ उनासी एक्टिव केसेस की संख्या देखने को मिली।